साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Hada vets club में। गाय भैंस गाभिन नहीं रुक रही है, बहुत कुछ दवा दे दी, हर पंद्रह दिन में हिट पर आ जाती है, हर पंद्रह दिन में गर्मी पर आ जाती है, लेकिन गाभिन नहीं रुक रही है, लेकिन प्रेग्नेंट नहीं ठहर रही। साथियों यदि आपकी गाय भैंस के साथ भी यही समस्या हो रही है, आपने बहुत सारी दवा करवा ली, बहुत सारे इंजेक्शन लगवा लिए, लेकिन फिर भी आपकी गाय भैंस गाभिन नहीं रुक रही है, तो दोस्तों आप ये वीडियो पूरी जरूर देख लीजिए, जिसके द्वारा आप अपनी गाय भैंस को घर बैठे गाभिन ठहरा सकते हैं, घर बैठे उसका गर्भ रुकवा सकते हैं, वह भी कुछ ही दिनों में। तो दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले Hada vets club को आप जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम आ रही है, कई भाई लोगों का कहना है कि मेरी जो झोटी है वह हीट पे तो आती है लेकिन गाभिन नहीं रुक रही है। कई पशु मालिक की यह भी शिकायत आती है कि मेरी गाय भैंस तीन बार ब्याई हुई है, लेकिन इस बार जब वह हीट पे आती है, जब हम उसको क्रॉस करवाते हैं या सिमन रखवाते हैं तो वह गाभिन नहीं रुकती है। दो से तीन बार सिमन भी रखवा दिया, कई बार भैंसे से क्रॉस भी करवा दिया, लेकिन फिर भी वह गाभिन नहीं रुक रही। आखिर हम उसका क्या करें? कई पशु मालिक का यह भी कहना रहता है कि मेरी गाय, मेरी भैंस महीने में एक बार हीट पर आती है, गाभिन नहीं रुकती। कभी कभी क्या होता है, गाय भैंस को हीट पे आ गई है या आपने केड़े से क्रॉस करवाया, भैंसे से क्रॉस करवाया, आपने डॉक्टर द्वारा सिमन रखवा लिया, तीन महीने बाद फिर रिपीट हो गई, यानी वह गाय भैंस जो बार बार रिपीट हो रही है। दोस्तों जो भी आपकी गाय भैंस बार बार हिट पे आती है, गाभिन नहीं रुकती है, उसके लिए आपको सबसे पहले एक चीज का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले मार्केट से आपको एक गोली खरीद कर लानी है, क्योंकि जहां पर भी जो गाय भैंस गाभिन नहीं रुकती है वहां पर हमने यह समस्या भैंसों में अक्सर देखा है, गाय भैंसों में, कि वहां पर उनके यदि समय पर आपने डिवर्मिंग नहीं करवाई है तो आपकी गाय भैंस गाभिन भी नहीं रुकेगी। यह कई पशु मालिक नहीं जानते और कई डॉक्टर भी इसकी ओर ध्यान नहीं देते। वह लगातार सामान डालते रहते हैं, लगातार भैंसे से क्रॉस करवाते रहते हैं, लेकिन डीवर्मिंग नहीं करवाते। जिस पशु मालिक की भी गाय भैंस बार बार हिट पर आ रही है, सीमन रखवा लिया लेकिन गाभिन नहीं रुक रही, इसीलिए आपसे निवेदन है सबसे पहले आपको डीवर्मिंग की बोलस लाकर अपनी गाय भैंस को खिलाना है। आप चाहे तो बेंडिकाइंड ला के खिला सकते हैं, फेंडिकाइंड खिला सकते हैं, डीवर्म टोटल खिला सकते हैं, नीलजन खिला सकते हैं, ऑक्सीक्लोजानाइड, लिवामाइसोल खिला सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां, अलग-अलग कंपनियां इस दवा को बनाती है। मार्केट में जाइए, मैं आपको बता देता हूँ, यह वाली गोली एक बार तो अपने गाय भैंस को लाकर खिला दीजिए जो उसका गर्भ नहीं रुक रहा है। दोस्तों कई बार तो यह भी देखा गया है कि मात्र ये गोली खिलाने से ही आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट रुक जाएगी, दोबारा से रिपीट नहीं होती। तो यह गाभिन ठहराने में गाय भैंस का बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। अब बात करें हम, हमें आगे क्या करना है। दोस्तों अक्सर हम क्या करते हैं, जैसे गाय भैंस हीट पर आती है हम उसको या तो क्रॉस करवा लेते हैं या डॉक्टर को बुलाकर सीमन रखवा लेते हैं। साथियों आपको दूसरे नंबर पर लाना है मार्केट से खरीद कर, या तो आप लाइए सार्कोफेराल या आप लाइए अपने Mineral mixture. Friends, mineral mixture लाना आपको बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ पर भी जो भी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं रुकती है वहाँ पर यह कारण रहता है। विटामिन की कमी हो सकती है, मैग्नीशियम की हो सकती है, फास्फोरस की हो सकती है, जिंक की हो सकती है, कोबाल्ट की हो सकती है, विटामिन सी की हो सकती है, विटामिन बी की हो सकती है, बी वन की डेफिशिएंसी हो सकती है। इन सभी विटामिन की यदि कमी आपकी गाय भैंस में तो आपकी गाय भैंस गर्भ धारण नहीं कर सकती। आप चाहे कितने भी सीमन रखवा दो, कितने ही बार आप क्रॉस करवा लो, कितनी बार डॉक्टर को बोला कि इलाज करवा दो, नहीं होगी गाभिन। तो आपको क्या करना है, मार्केट से एक पाउडर खरीद कर लाना है। जिस गाय भैंस को, जिस गाय भैंस को आप प्रेग्नेंट ठहराना चाहते हैं, जो बार बार रिपीट हो रही है, उसके लिए आपको ये पाउडर लाना है। ये आपको ये जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, बहुत सारी कंपनियां मिनरल मिक्सर बनाती है, N S F, chelated Agrimon fort. ये आप मिनरल मिक्सर खरीद कर लाइए। जो गाय भैंस भी आपकी प्रेग्नेंट नहीं रुक रही है उसको क्या करना है, 100 ग्राम रोज सुबह खिलाना है, लगातार एक महीने तक देते रहिए उसको। यह गाय भैंस का गाभिन होने के बाद उसका गर्भ का पूरा संरक्षण भी करेगा, उसका दूध बढ़ाएगा, गाय भैंस की कमजोरी भी दूध करेगा यह मिनरल मिक्सर। इसलिए आप 100 ग्राम रोज कम से कम एक महीने तक जो गाय भैंस गाभिन नहीं रुक रही, बार बार हीट पर आ रही है, उस पशु को खिलाना आपको बेहद जरूरी है। नंबर 3 पर फ्रेंड्स, कई डॉक्टर यहाँ पर गलती करते हैं साथियों। कई बार यह भी देखा गया है कि मान लीजिए आपकी गाय है, बार बार तांते देती है, बार बार लारी देती है, सीमन रखवा लेते हैं, लेकिन गाभिन नहीं रुकती। हो सकता है उसकी बच्चेदानी में सूजन हो, तो आप सबसे पहले डॉक्टर को बुला कर ये निदान करवाइए कि कहीं आपकी गाय भैंस की बच्चेदानी में सूजन तो नहीं है, या कहीं आपकी गाय भैंस के ओवरी के ऊपर सिस्ट तो नहीं बनी हुई है। यदि आपकी गाय भैंस की बच्चेदानी में ओवरी के ऊपर यदि सिस्ट बन गई है तो आपकी गाय भैंस कभी गाभिन नहीं होगी। इसलिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर को बुलाइए, उनको बोलिए कि सर आप डॉक्टर आप इसमें चेक करिए कि कहीं इसकी ओवरी के ऊपर सिस्ट तो नहीं बन गई है। यदि सिस्ट बन गई है तो आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं होगी, चाहे आप कितना भी इलाज करवा लो। जब आपको पता लग जाएगा हाँ इसकी सिस्ट बन गई है, तब आप उस गाय भैंस की ओवरी के सिस्ट का ट्रीटमेंट करवाइए, उसका अलग से ट्रीटमेंट होता है। जब ओवरी के सिस्ट, जब ओवरी के ऊपर जो सिस्ट बन गई है, जब वहां से वो सिस्ट हट जाएगी तो आपकी गाय भैंस पक्का गाभिन रुक जाएगी। कई बार यह भी देखा गया है कि गाय भैंस के बच्चेदानी के अंदर हमने अक्सर यह भी देखा है कि उसके पस इकट्ठा हो जाता है अंदर, यानी मेट्राइटिस हो जाता, पायोमेट्रा हो जाता है। तो आप डॉक्टर को बुलाइए, डॉक्टर को कहिए आप इसका पायोमेट्रा भी चेक करिए, हो सकता है इसके अंदर ज़्यादा पस इकट्ठा हो गया हो। जब ज़्यादा पस यदि बच्चेदानी में होगा तो आपकी गाय भैंस कभी कंसीव नहीं कर पाएगी। आप चाहे कितने भी सीमन रखवा लो, चाहे आप कितना भी बोल से उसको क्रॉस करवा लो। तो साथियों ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका यदि आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ध्यान रखेंगे तो आपकी गाय भैंस ज़रूर प्रेग्नेंट होगी। यदि आप इनकी ओर ध्यान नहीं देंगे, रेगुलर दवा ला के खिलाते रहेंगे तो आपकी गाय भैंस फ्रेंड कभी क्या भी नहीं रुकी। अब बात आती है जब आप सीमन करवाते हैं, यदि आपने इन सारी समस्या का निदान कर लिया है, उसके बाद बात आती है हमें सीमन रखवाने के बाद क्या करना है।
तो साथियों, जैसे ही आपकी गाय भैंस हीट पर आई, आपने सीमन रखवाया या आपने गाय भैंस या बुल से उसको क्रॉस करवाया, क्रॉस करवाने के एक से दो घंटे तक आप अपनी गाय भैंस को नीचे ना बैठने दें। जितने देर तक आपकी गाय भैंस खड़ी रहेगी उतना ज़्यादा चांस रहेगा कि आपकी गाय भैंस कंसीव कर पाएगी। इसलिए आप उसको कम से कम एक से दो घंटे अपनी गाय भैंस को खड़ी रखें। खड़ी रखने के बाद आपको क्या करना है, वो उसको गुड़ नहीं देना है, सरसों का तेल नहीं देना है, बाजरा नहीं देना है, क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है। यदि यह चीज़ें आप गाभिन करवाने के बाद भी यदि देते रहेंगे तो आपकी गाय भैंस फ्रेंड्स कंसीव नहीं कर पाएगी। आपकी गाय भैंस बार बार हीट में आएगी, बार बार रिपीट होगी और फिर आप बोलेंगे कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है। इसलिए आपको इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। आपको अपनी गाय भैंस को बाजरा नहीं देना है गाभिन करवाने के बाद, सरसों का तेल नहीं देना है, जो भी जिसकी भी तासीर गर्म हो वह चीज़ें आपको बंद करनी है। आपको यहाँ पर ठंडी तासीर वाली चीज़ें देनी है। आप घी दे सकते हैं। कई बार यह भी देखा गया गाय भैंस में कि अक्सर जो भैंसें रहती है, यदि वह मई जून में हीट पर आ रही है तो उस समय उनको कंसीव करने में दिक्कत आएगी। इसकी बजाय यदि वह सर्दी के मौसम में यदि हीट पर आएगी तो वह पक्का गाभिन रुकेगी, क्योंकि गर्मी के मौसम में हाई टेम्परेचर रहता है और हाई टेम्परेचर में गाय भैंस को कंसीव करने में बेहद परेशानी आती है। इसलिए जो भी गाय भैंस आपकी गर्मी में हीट पर आ रही है उसकी एक दो हीट आप टाल सकते हैं। उसके बाद जैसे बारिश का सीजन शुरू होता है या थोड़ी थोड़ी ठंड का सीजन शुरू हो जाता है, उस समय आप उसको अपने बेल से क्रॉस करवाइए या सीमन रखवाइए, आपका पशु हंड्रेड परसेंट गर्भ ठहरेगा। क्योंकि यदि आप भयंकर गर्मी में पचास साठ टेम्परेचर में यदि अपने पशु को गाभिन करवाएंगे, गर्भित करवाएंगे, तो वह पशु कंसीव नहीं कर पाएगा, क्योंकि वहाँ पर उस समय गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है और गाय भैंस के अंदर भी बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, उसके कारण सीमन मर जाता है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने जो आपको चीज़ें बताई है साथियों, इनका यदि आप सही तरीके से उपयोग करेंगे तो जो भी आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं रुक रही थी वो आसानी से प्रेग्नेंट हो जाएगी। दोस्तों, मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।